इब्रानियों के नाम पत्री ग्यारवा अध्याय अब विश्वास आशा की हीवी वस्तौों का निष्टे और अंदेखी वस्तौों का प्रमान हैं, क्योंकि इसी के विश्वास ही से हम जान जाते हैं कि सारी स्रश्टी की रचना परमेश्वर के वच्षन के द्वारा हुई है, यह नहीं कि जो कुछ देखने में आता है वह दे विश्वास ही से हाबील ने कैन से उत्तम बलिदान परमेश्वर के लिए चढ़ाया और उसी के द्वारा उसके धर्मी होने की गवाही भी दी गई क्योंकि परमेश्वर ने उसकी भेटों के विशे में गवाही दी और उसी के द्वारा वह मरने पर भी अब तक बातें करता है विश्वास ही से हनोक उठा लिया गया कि मृत्यू को न देखे और उसका पता नहीं मिला क्योंकि परमेश्वर ने उसे उठा लिया था और उसके उठाए जाने से पहले उसकी यह गवाही दी गई थी कि उसने परमेश्वर को प्रसंद किया है और विश्वास बिना उसे प्रसंद करना अनहोना है क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वह है और अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है विश्वास ही से नूह ने उन बातों की विश्वे में जो उस समय दिखाई न पड़ती थी चितोनी पाकर भक्ती के साथ अपने घराने के बचाव के लिए जहाज बनाया और उसके द्वारा उसने संसार को दोशी ठहराया और उस धर्म का वारिस हुआ जो विश्वास से हो जाता हूँ तो भी निकल गया। क्योंकि उसने प्रतिग्या करने वाले को सच्चा जाना था इस कारण एक ही जन से जो मरा हुआ सा था अकाश के तारों और समुद्र के तीर के बालू की नाई अंगिनित वंश उत्पन हुआ। ये सब विश्वास ही की दशा में मरे और उन्होंने प्रतिग्या की हुई वस्तवे नहीं पाई पर उन्हें दूर से देखकर आनंदित हुए और मान लिया कि हम प्रत्वी पर परदेशी और बहारी हैं। वे प्रगट करते हैं कि स्वदेश की खोज में हैं। और जिस देश से वे निकल आये थे यदि उसकी सुधी करते तो उन्हें लोट जाने का अवसर था। पर वे एक उत्तम अर्थात स्वर्गी देश की अभिलाशी हैं। इसलिए परमेश्वर उनका परमेश्वर कहलाने में उनसे नहीं लजाता। सो उसने उनके लिए एक नगर तैयार किया है। वे उसे फिर मिला। विश्वास ही से इसहाक ने याकूब और एसाव को आने वाली बातों के विशे में आशीश दी। विश्वास ही से याकूब ने मरते समय यूसफ के दोनों पुत्रों में से एक एक को आशीश दी और अपनी लाठी के सिरे पर सहारा लेकर दंडवत किय विश्वास ही से यूसुफ ने जब वह मरने पर था तो इस्राइल की संतान के निकल जाने की चर्चा की और अपनी हडियों के विशय में आग्या दी विश्वास ही से मूसा के माता पिता ने उसको उत्पन होने के बाद तीन महिने तक छिपा रखा क्योंकि उन्होंने देखा कि बालक सुंदर है और वे राजा की आग्या से न डरे विश्वास ही से मूसा ने सियाना होकर फिरौन की बेटी का पुत्र कहलाने से इनकार किया इसलिए कि उसे पाप में थोड़े दिन के सुख भोगने से परमेश्वर के लोगों के साथ दुख भोगना और उत्तम लगा और मसी के कारण निंदित होने को मिसर के भंडार से बड़ा धन समझा क्योंकि उसकी आँखें फल पाने की ओर लगी थी विश्वास ही से राजा के क्रोच से न डर कर उसने मिसर को छोड़ दिया क्योंकि वह अंदेख्य को मानो देखता हुआ द्रड़ रहा विश्वास ही से उसने फसह और लोहु छलतने की विधी मानी की पहिलोटों का नाश करने वाला इसराइलियों पर हाथ न डाले विश्वास ही से वे लाल समुद्र के पार ऐसे उतर गए जैसे सूखी भूमी पर से और जब मिश्रियों ने वैसा ही करना चाहा तो सब डूब विश्वास ही से यरीहों की शहरपना जब साथ दिन तक उसका चकर लगा चुके तो वह गिर पड़ी विश्वास ही से रहब वेश्या आग्या न मानने वालों के साथ नाश नहीं हुई इसलिए कि उसने भेदियों को कुशल से रखा था अब और क्या कहूं क्योंकि समय नहीं रहा कि गिदोन का और बाराक और समसून का और यिफ्टह का और दावुद और शामुयल का और भविश्वक्ताओं का वर्नन करूं इन्होंने विश्वासी के द्वारा राज्य जीते धर्म के काम किये प्रतिग्या की हुई वस्तुमें प्राप्त की सिहों के मुह बंद किये आग की ज्वाला को ठंडा किया तलवार की धार से बच निकले निर्बलता में बलवन्थ हुए लडाई में वीर निकले विदेश की फौजों को मार भगाया, स्त्रियों ने अपने मरे हुऊं को फिर जीवदे पाया, कितने तो मार खाते खाते मर गए और छुटकारा न चाहा, इसलिए कि उत्तम पनुरुथान के भागी हों, कई एक ठटों में उड़ाये जाने और कोडे खाने, बरन बांधे जाने और कैद में पढ़ने के द्वारा परखे गए, पत्थर वह किये गए, आरे से चीरे गए, उनकी परीक्षा की गई, तलवार से मारे गए, वे कंगाली में और कलेश में और दुख भोगते हुए, भेलों और बकरियों की खाले ओड़े हुए, इधर उधर मारे मारे फिरे, और जंग ही दी गई, तो भी उन्हें प्रतिग्या की हुई वस्तु न मिली, क्योंकि परमेश्वर ने हमारे लिए पहले से एक उत्तम बात फैराई, कि वे हमारे बिना सिध्धता को न पहुचें.